गुड़गाओं में भी कई जग है जो है इस तरह की घटना है सामने आई सर इन्वेस्टिकेशन आप लोगों की कहा तक पहुंची है कौन कौन से घटना में कितनी फायर हुई है कितने लोगों को परेस्ट किया गया देखिन की घटना को जो अंजाम दिया गया था वो 31 जुल इंसिदेंट रिपोर्टेड होए है गुड़गाओं के अंदर सभी के अपर ग्यांता से मॉनिटर करा जा रहा है उन चीजों का इन्वेस्टिगेट करा जा रहा है और केसे सो हैज और बिन रिजिस्टर इन लंबर ऑफ 22 जिसके अंदर अभी तक गुड़गाओं प्लिस न गुड़गाओं में और पिछले 24 गंटे की बात करें कई सारे वीडियो और रियूमर्स वह चल रहे हैं सोचल मीडिया के माद्यम से काफी ऐसे रियूमर्स हैं काफी ऐसे वीडियो पोस्ट करी जा रही है जो शायद कहीं और दूसी जगाओं की भी है कुछ यह जरू मानते वो सबी जितने भी घटना करम थे उनके पर काबू पाया गया है संबंदत के खिलाफ एफाया रिस्टर करी गई है ऐसे मिस्क्रियंट्स जो लोग खास करें सी एक्टिविटीज में इल्लीगल एक्टिविटीज को अंजाम दे रहे थे उनके खिलाफ सकताई से कारवाई कर आरेस्ट करें गए हैं, लोगों को डेटेंन करा गया है लेकिन हम ऐसे किसी भी हम मैं आपकी तरफ से एक मादम से आपको सूचेद करना चाहता हूँ, आम पॉब्लिक को सूचित करना चाहते हैं, कि हम हिंदू और मुस्लिम के खिलाफ नहीं है, हम उनके खिलाफ हैं, जो लोग मिस्भेव कर रहे हैं, मिस्लीड कर रहे हैं, गलत एक्टिविटीज में इन्वाल वा रहे हैं, तो काफी लोगों के अंदर ये रोश आ रहा है, कि प पर्टिकुलर समुदाय विशेश के लिए काम कर रही है, पुलिस काम कर रही है, सिर्फ किसी भी इलिगल एक्टिविटी या घटना करम को रोकने के लिए, तो हमारी तरफ से पूरी कोशिश है, कि पुलिस बिल्कुल समवेदन शील होकर इन चीजों के अपर एक्टिविट करा जाएगा और पुलिस बिल्कुल सकताई सोल के खलाब कारवे करेगे, सर इसके लावा जो आभी है, इसको लेकर क्या आप खास आप लोगों के तायारियां है, गुडगाओं में कितनी कंपनी और कितनी पोर्टिक लगों होती है, और गुडगाओं पुलिस के बिहाब प हम जारी करते हैं, और as usual जो हमारे normal जो standard procedures रहते हैं, उसके तहाँ हम arrangements करते हैं, हमेशा से होते आए हैं, लेकिन अभी मौलाना साब ने भी एक appeal करी है, कि जितने Muslim समुदाय से लोग हैं, वो अपने घरों से उस चीज के लिए नमाज अदा करें, लेकिन गुडगाओं पुल को कुछ अंजाम ना करें, और आपसी भायचारा और सद्भाव बनाए रखें, यह अपील करना चाहते हैं, इसके लावा सर्थ पलाइन भी गुडगाओं के कई ऐसे सेक्टर से हैं, जहां पर शुरू हो गया है, लोग छोड़ जाटके जा रहे हैं, यहां से, क्या लोगों आपके लिए सेफ है, आपको किसी भी परकार का कोई भै नहीं होना चाहिए, हमने अपने नमबर्स फ्लैश कर रखे हैं, गुडगाओं पलिस कंट्रोल रूम से आप संपर कर सकते हैं, 112 नमबर डायल करके, आपको किसी चीज़ की रिपोर्ट करना है, आपको किसी चीज़ क की असिस्टेंस चाहिए, कोई हल्प चाहिए, आप सिर्फ 112 नमबर मिलाईए, विदन फाइव निट्स गुडगाओं पलिस आपको रिपोर्ट करेगी, फ्लैग मार्च वगरा करी जा रही है, लेकिन अब जो सिती है, बिल्कुल अंडर कंट्रोल है, पलिस हर जगह मोनिटर कर रही है, नाकाबंदी हो रही है, इसे लोगों की चेकिंग कर रही है, इंटिफिकेशन करनी कोशिच कर रहे है, जो लोग ऐसी अक्टिविटीज को अंजाम देते हैं, तो इस परकार से पिछले 24 गंटे में तो कोई घटना कराम ऐसा सामने आया भी नहीं है, तो मैं किसी भी परकार की कोई ऐसी घटना कराम नहीं होने देंगे.